सो वेलकुम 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 तो सुपर नॉलिज पॉइंट चैनल सो गाइस आज तोपिक इस चैप्टर नमबर शिक्स ऑफ क्लास नाइन थाइस यसी बोर्ड हीट एंड एनर्जी तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्रीज लाइक जरू करिएगा चलि सबसे पहले अगर हम लोग बात करें हीट एन एनर्जी की इस मतलब कि एक एनर्जी एक हीट एक सार्म उफ एनर्जी है जिसका ट्रांसकल एक वर्मर मालम होड बाड़ी से कोलड बाड़ी होता है याओ वार्मर अब्जक्त को तो इसे कीक आप ऍटक भी लिकंगी जोंते हैं और केमिकल चविistant इसके अ अब कुछ 45 में बाथ करें तो हुआ इक्जाम्पल्स हीट एंड़ इंग्रूज एलेक्रिकल इसे और जैसे और सटीच तो और जैसे अर्थ सन की सोलर रेडिएशन वह लोग के वो जो लेयर पार्थी यह वी अल्ट्रा वाइलाटरी यह एक है एक लीट अनुट इनर्जी है तो चलिए अब हम लोग अपना है आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं लेट्स बीगन सुच चलिए गाइस अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कौन से फीट मतलब की हीट का कॉंसेप्ट किया है हीट फॉर्म फ़नेशी हीट क्या है एनर्जी का फॉर्म है एच अबजेक्ट कांटेंट मैंटर विच इस मेर काई नेटक एनरजी जो आपजेक्ट मोव किया करते है से एस वीजिए जो मूव किया करते हैं उस एनरजी को जो उनके अंदर यह वाली अनरजी होती हैं उस्वाइन टेक आज एनरजी कहते है और उनके पास दोंटी होती है है और यह जो एनर्जी होती है दूसरे को अट्रेक्ट करने की एक दूसरे को अट्रेक्ट करने की जो एनर्जी होती है उससे हम लोग एक बहुत अच्छा सा नाम देते हैं और वो नाम है पोटेंशियल एनर्जी क्या है गाइस वह पोटेंशियल एनर्जी तो अगर आप से प तो अगर इंटरनल एनर्जी ज्यादा है तो बॉड़ी होट है अगर इंटरनल एनर्जी लो है तो बोड़ी कोलड है लिक डिफाइन ही फार्म फ़र्म अफ एनर्जी डैट फ्लोस तो चलिए गाइस आप हम लोग यूनिट किसी भी चाप्टर का मोग फिजिसको कोई भी ुल मतलब जू होता है। उसकी एपिडियो आप होती है। जिसे हम लोग कैप्टल जैसे डिनोट करते हैं और एक थे किसीस यूनिट की कि बात ऐह होती है अरग क्यमोत फार अर्ग और यहां कुछ और अदर यूनिट की बात좌ते हैं और सकतावL खतम हुआ हम लोग का टापिक आप हम लोग बात करेंगे कॉंसेप्ट आफ टंग प्रेचार वह भी नक्स्ट वीडियो में तो गाज चैनल को सब्सक्काइब कर दियेगा मैं जल्दी नक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसके लिए आपको नोटिफिकेशन चाहिए होगा तो प् नेक्स्ट आपिक साथ भाइ भाइ टेक यह